Shweta Bachchan अपने माँ बाप की सबसे दुलारी बेटी थी और इस पूरे बच्चन परिवार में लड़ाई की वजह भी श्वेता से ही शुरू हुई। दोस्तों, बॉलीवुड का एक ऐसा एक्टर जो मुँह में चांदी का चम्मच लेकर पैदा हुआ,
होके जुदा हम ना जुदा हो सके।
लेकिन किस्मत ने उस एक्टर को हिंदी फ़िल्मों का फ्लॉप स्टार बना दिया। वो एक्टर ऐसे खानदान से आता है जिसका बॉलीवुड ही नहीं बल्कि पूरे देश में एक अलग ही रुतबा है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं महानायक अमिताभ बच्चन के बेटे अभिषेक बच्चन की। जब अभिषेक बच्चन ने फ़िल्मों में एंट्री नहीं मारी थी तो सबको यही लगता था कि अमिताभ बच्चन के बाद तो अभिषेक बच्चन ही पूरे बॉलीवुड पर राज करेंगे। इसीलिए उस समय डायरेक्टर्स और प्रोड्यूसर यही चाहते थे कि अभिषेक अपनी पहली फ़िल्म उन्हीं के साथ करे।
ना नफा ना नुकसान, ना गुनाह ना सवाब।
भला वो कौन सी गलती थी जिसका खामियाजा अभिषेक आज तक झेल रहे हैं? और क्या आप जानते हैं कि अभिषेक ने कपूर खानदान की बेटी और बॉलीवुड की टॉप हीरोइन करिश्मा कपूर से अपनी सगाई तोड़कर सलमान खान की गर्लफ्रेंड से ही शादी क्यों की? और Shweta Bachchan के साथ वो लड़ाई का किस्सा भी हम आपको बताने वाले हैं, तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। दोस्तों, अमिताभ बच्चन के बेटे अभिषेक बच्चन का जन्म 5 फरवरी 1976 को मुंबई में हुआ। पूरी दुनिया जानती है कि उनके पिता सदी के महानायक अमिताभ बच्चन हैं और मां जया बच्चन हैं, जो इनके पिता की ही तरह बॉलीवुड की जानी मानी हस्ती एक्ट्रेस हैं। अभिषेक बच्चन की एक बड़ी बहन Shweta Bachchan है, जिसकी शादी उद्योगपति निखिल नंदा से हुई है। निखिल नंदा कपूर खानदान के नाती हैं, क्योंकि निखिल नंदा ऋतु नंद के बेटे हैं और ऋतु नंद राज कपूर की बड़ी बेटी है।
ननद चुटकी लेवे ससुराल गेंदा फूल।
और वो उनसे उनकी पढ़ाई पूरी करने के लिए ही कहते थे। अभिषेक बिजनेस मैनेजमेंट पढ़ना चाहते थे, इसीलिए अभिषेक बिजनेस मैनेजमेंट की पढ़ाई के लिए अमेरिका चले गए। जब अभिषेक बच्चन अमेरिका में पढ़ रहे थे तो बॉलीवुड में अमिताभ जी का डाउनफॉल होना स्टार्ट हो चुका था। उनकी फिल्में लगातार फ्लॉप हो रही थी। उधर अभिषेक बच्चन भी पढ़ाई ठीक से नहीं कर पा रहे थे, तो ऐसे में अभिषेक बच्चन वापस भारत आ गए और उनको फिल्मों में लॉन्च करने के लिए सोचा जाने लगा। बॉलीवुड में जैसे ही ये पता चला कि अमिताभ बच्चन अपने बेटे अभिषेक बच्चन को लॉन्च करना चाहते हैं, तो कई बड़े निर्माता उनकी साइन करने उनके घर पहुंच गए।
बात दिल की जो अब तक तेरे दिल में थी।
और पब्लिक में भी अमिताभ बच्चन के बेटे को फिल्मी पर्दे पर देखने की इच्छा काफ़ी ज़्यादा थी, क्योंकि अमिताभ बच्चन की एक्टिंग का जादू ही ऐसा था कि लोग उनके बेटे में अमिताभ बच्चन को ही देखना चाहते थे। उन दिनों जेपी दत्ता एक फिल्म रिफ्यूजी बना रहे थे। जेपी दत्ता वही हैं जिनकी फिल्म बॉर्डर आपने ज़रूर देखी होगी।
आपने उसमें सनी देओल और लीड एक्टर थे। बाद में अभिषेक बच्चन को इस फ़िल्म से ही लॉन्च करने की तैयारी हो गई। दूसरी तरफ़ कपूर खानदान की बेटी करीना कपूर को भी इस फ़िल्म में पहली बार बतौर हीरोइन लॉन्च किया जा रहा था। लोगों को इस फ़िल्म का बेसब्री से इंतज़ार था, क्योंकि वो अमिताभ के बेटे को देखना चाहते थे। फ़िल्म बनकर बॉक्स ऑफ़िस पर पहुँची, लेकिन इसे बदकिस्मती कहें या फिर कुछ और। लेकिन लोगों के मन में जो अमिताभ बच्चन की एंग्री यंग मैन वाली इमेज थी और वो अभिषेक में भी वही देखना चाहते थे, लिहाजा लोगों ने उनके बेटे को नकार दिया। इस फ़िल्म के बाद अभिषेक बच्चन ने लगातार कई सारी फ़िल्में की, लेकिन किस्मत से एक भी फ़िल्म नहीं चली। अभिषेक को अब चार से पाँच साल हो गए थे, लेकिन वो अभी तक सफलता का मुँह नहीं देख पाए थे। इसके बाद मायूस और दुखी अभिषेक बच्चन की ज़िंदगी में अगली जो फ़िल्म आई, उसने तो अभिषेक की पूरी इमेज को ही बदल दिया। इस फ़िल्म में अभिषेक बच्चन एक नए ही अवतार में थे। एक्टिंग इतनी दमदार थी।
कभी जुल्फों से कभी आंचल से जब खेलती हो अच्छी लगती हो।
और वो फ़िल्म थी युवा, जिसमें ये ललन सिंह के किरदार में नज़र आए। फ़िल्म सुपर हिट हो गई और अभिषेक बच्चन की सफलता से सभी लोग खुश थे। इसके बाद अभिषेक बच्चन की झोली में कई हिट और सुपर हिट फ़िल्में आई, जिसमें वो हर तरह का किरदार करते हुए देखे गए थे। उनकी धूम धूम टू, बंटी और बबली, सरकार, बोल बच्चन जैसी कुछ हिट और सुपर हिट फ़िल्में थी। इस तरह अभिषेक बच्चन ने अपनी तरफ़ से वह हर मुमकिन कोशिश की, लेकिन वो हिंदी सिनेमा में अपने पिता जैसा मुकाम हासिल करने में नाकाम रहे। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं उनके निजी जीवन की। दोस्तों, अभिषेक जब अपने गिरते फिल्मी सफ़र से जूझ रहे थे तो उनकी मुलाकात उस वक्त की टॉप हीरोइन और कपूर खानदान की बेटी करिश्मा कपूर से हो गई।
तेरे पास मैं आऊँ तुझे प्यार सिखाऊं तुझ पे जान लुटाऊं जाने।
और ये दोस्ती प्यार में भी बदल गई। इन दोनों के इस रिश्ते को दोनों परिवार वालों की रजामंदी भी मिल गई और उन्हीं में रजामंदी के साथ उनकी सगाई भी कर दी गई। लेकिन इनका ये रिश्ता सगाई के बाद ही टूट गया और शादी तक नहीं पहुँच सका। दरअसल करिश्मा कपूर उस समय टॉप चल रही थी और अभिषेक का करियर कुछ खास नहीं चल रहा था और अमिताभ बच्चन को भी बिज़नेस में काफ़ी नुकसान हो रहा था। इसीलिए करिश्मा कपूर की माँ बबीता कपूर ने अपनी बेटी के फ्यूचर को सेव करते हुए अपनी बेटी की सगाई आखिर में तोड़ दी, जिसके बाद इन दोनों परिवारों में एक दूसरे के खिलाफ काफ़ी मनमुटाव हो गया। इसके बाद करिश्मा कपूर ने बिजनेसमैन संजय कपूर से शादी कर ली और उधर अभिषेक बच्चन की ज़िंदगी में दुनिया की सबसे खूबसूरत मिस वर्ल्ड और मशहूर अभिनेत्री ऐश्वर्या राय आ गई। ऐश्वर्या राय उस वक्त मिस वर्ल्ड का खिताब जीत चुकी थी।
मैं यहाँ भी गई मैं वहाँ भी गई।
लेकिन ऐश्वर्या राय फ़िल्मों से ज़्यादा अपने प्रेम संबंधों के लिए फ़ेमस थी। ऐश्वर्या राय उन दिनों बॉलीवुड के दबंग खान सलमान खान के साथ रिश्ते में थी, लेकिन इन दोनों के रिश्ते में काफ़ी कुछ सही नहीं चल रहा था। ऐश्वर्या राय सलमान खान से काफ़ी परेशान थी, वो सलमान खान से छुटकारा पाना चाहती थी। ऐसे में उनकी मुलाकात हुई अभिषेक बच्चन से और उनकी मुलाकात करने वाला कोई और नहीं था, बल्कि वो थे बॉबी देओल। बॉबी देओल और अभिषेक दोनों काफ़ी अच्छे दोस्त हैं।
हमको मंजूर है वो जब से मिली है आंखें होश है।
वहीं उस समय अभिषेक भी गए हुए थे। बॉबी देओल, ऐश्वर्या राय और अभिषेक ये तीनों एक साथ मिले, लेकिन इस मुलाकात के बाद अभिषेक बच्चन और ऐश्वर्या राय भी काफ़ी अच्छे दोस्त बन गए। दोनों ने एक दूसरे के साथ कई फ़िल्में की और ये मुलाकात प्यार में बदल गई, लेकिन उनके प्यार की खबर किसी को कानों कान नहीं थी और 20 अप्रैल 2007 को ये दोनों शादी के बंधन में बंध गए। पूरा परिवार शादी से बहुत खुश था, लेकिन कुछ समय बाद इस घर में बहुत कुछ बदल गया। दरअसल Shweta Bachchan अपने माँ बाप की सबसे दुलारी बेटी थी और इस पूरे बच्चन परिवार में लड़ाई की वजह भी श्वेता से ही शुरू हुई। ऐश्वर्या राय और श्वेता के बीच शुरुआत में तो सब कुछ ठीक था, लेकिन कुछ समय बाद श्वेता और ऐश्वर्या के बीच ईगो प्रॉब्लम होने लगी। श्वेता ऐश्वर्या को कई चीजों में रोक टोक करने लगी। कुछ समय तक उन्होंने श्वेता की बातों को इग्नोर किया, लेकिन धीरे धीरे ये मनमुटाव बड़ी लड़ाई में तब्दील होने लगा। श्वेता ऐश्वर्या की शिकायत अपने माँ बाप अमिताभ और जया से करती थी और उधर ऐश्वर्या श्वेता की शिकायत अभिषेक से करने लगी। उधर अभिषेक बच्चन ये समझ नहीं पा रहे थे कि वो अपनी पत्नी का साथ दें या फिर माँ बाप और बहन का। ऐश्वर्या को Shweta Bachchan से काफी प्रॉब्लम हो रही थी और उधर श्वेता को ऐश्वर्या से, लेकिन अभिषेक घर वालों से अलग ऐश्वर्या को ही ज्यादा सपोर्ट करते थे। तो दोस्तों, आपका इसके बारे में क्या कहना है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।